नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CHIRAG CLASSES के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल के ऊपर। तो फ्रेंड्स कैसे हो आप लोग, आशा करता हूं आप सब बढ़िया होंगे। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले ta army bharti 2024 के बारे में। यहाँ पर कौन कौन से DOCUMENT आपके गेट के ऊपर मांगे जा रहे हैं, कौन से DOCUMENT अंदर चेक हो रहे हैं, ठीक है। जो सेंटर के ऊपर जो DOCUMENT का जो पोस्टर लगा हुआ है उसके अंदर कौन कौन से DOCUMENT की लिस्ट है, वो सारी DOCUMENT की लिस्ट आपको इस वीडियो के अंदर मैं दिखाने वाला हूँ। तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि फ्रेंड्स आप सभी को बताएं इन दो दिनों के अंदर बहुत सारे बच्चे DOCUMENT के अंदर बाहर निकल रहे हैं, ठीक है। तो आपको कौन सी गलती नहीं करना है, कौन से DOCUMENT वहां पर लेके जाना, सारी जानकारी इस वीडियो के अंदर मैं आपको देने वाला हूं। तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, वीडियो के लास्ट तक बने रहे। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा, जिससे भर्ती से संबंधित नई नई जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देता हूं, अगर आप भी SSC GD भर्ती 2024-25 मतलब जो नई वाली वैकेंसी है, अगर इसकी तैयारी में लगे हुए हैं तो यहाँ पर आप अगर मॉक टेस्ट फ्री के अंदर देना चाहते हैं तो ये है हमारी एप्लीकेशन, आपको प्ले स्टोर के अंदर मिल जाएगी। सारा मटेरियल बिल्कुल फ्री के अंदर मिलने वाला है। एप्लीकेशन का आप नाम यहाँ पर आप देख सकते हैं, लगभग पाँच लाख बच्चों ने इसको डाउनलोड कर रखा है, सोलह हज़ार बच्चों ने इसको रेटिंग दे रखी है, चार पॉइंट पाँच की शानदार रेटिंग है। इसका लिंक मैं आपको सीधा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, प्ले स्टोर से भी आपको ये मिल जाएगी। अब इसके अंदर क्या क्या चीज़ें मिलेगी तो सौ प्लस मॉक टेस्ट आपको बिल्कुल फ्री के अंदर मिल जाएंगे, प्रीवियस ईयर के पेपर फ्री के अंदर मिल जाएंगे, सेक्शनल टेस्ट मिल जाएंगे, क्विज मिल जाएंगी। इसके साथ साथ ऑल इंडिया आप रैंक चेक कर सकते हैं, प्रत्येक घंटे आप यहाँ पर टेस्ट भी दे सकते हैं, ठीक है। तमाम आपको सारा कुछ मटेरियल है वो यहाँ पर फ्री के अंदर मिलने वाला है। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस एप्लीकेशन का लिंक दिया हुआ है, जाइए डाउनलोड कीजिए और अपनी तैयारी को और भी ज़्यादा बेहतर बनाइए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं यहाँ पर जो DOCUMENT की लिस्ट लगी हुई है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सेंटर के बाहर ये लिस्ट आपको देखने को मिलेगी जो ta army bharti 2024 का यहाँ पर फिजिकल देने गया है, ठीक है। यहाँ पर ये हमारे को लिस्ट बच्चों के द्वारा भेजी गई है और मैंने सोचा कि इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बना दे ताकि जो आने वाले दिनों के अंदर जिन भी बच्चों का फिजिकल है उनको कोई भी वहां पर प्रॉब्लम ना देखने को मिले, ठीक है। अब यहां पर आप देख सकते हैं ये है आपके DOCUMENT की लिस्ट। अब यहां पर सारी जानकारी मैं आपको देने वाला हूं, एक एक DOCUMENT आपको बताने वाला हूं कि कौन कौन से वहां पर DOCUMENT चेक हो रही है। तो सबसे पहले यहां पर आप देख सकते हैं आधार कार्ड, आधार कार्ड वहां पर आपको लेकर जाना है। पैन कार्ड जो तीस वर्ष से ऊपर वाले कैंडिडेट है, ठीक है, उनके लिए पैन कार्ड भी जरूरी है। तो आधार कार्ड और पैन कार्ड दोनों ये चीजें आप लेकर जाना है। अगर वोटर आईडी भी है तो भी ले जा सकते हैं, लाइसेंस है तो भी ले जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। दो चीजें आपके पास होनी चाहिए, आधार कार्ड और पैन कार्ड, ठीक है। पैन कार्ड किसके लिए, जो तीस वर्ष से जिनकी ऊपर एज है, ठीक है। इसके बाद में मूल निवास यानी जो डोमिसाइल सर्टिफिकेट है वो आपको लेकर जाना है। इससे क्या होता है, इससे आपको पता चलता है कि आप कौन से स्टेट के निवासी है, ठीक है, क्यों आपका स्थायी पता कौन सा है, ये डोमिसाइल सर्टिफिकेट से पता चलता है। इसके बाद में एजुकेशनल सर्टिफिकेट होता है। अगर आप ट्रेड्समैन की भर्ती देख रहे हैं तो एट्थ पास का आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर आप जीडी से है तो टेंथ पास, अगर आप क्लर्क से है तो ट्वेल्थ पास, ठीक है।
जाति प्रमाण पत्र है, ये आपका चेक हो रहा है, ये चेक होना, ये आपका सेंटर का होना चाहिए और छह महीने का भीतर होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद में पुलिस चरित्र प्रमाण पत्र होना चाहिए, ये भी आपके छह माह के भीतर भीतर बना हुआ होना चाहिए। इसके बाद सरपंच या पार्षद या स्कूल चरित्र प्रमाण पत्र होना चाहिए, जो आपका छह महीने के भीतर बना होना चाहिए, मतलब नया होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद में इसके बाद में 20 आपको पासपोर्ट साइज की फोटो आपकी वहां पर वहां पर आपको चाहिए होगा, क्योंकि यहाँ पर फिजिकल, मेडिकल, यहाँ पर दौड़ वगैरह ये सारी प्रोसेस हो रही है, ठीक है। तीन माह यानी तीन माह के भीतर जो आपकी फोटो यानी मतलब नवीनतम तीन माह की फोटो आपके पास होनी चाहिए। मैरिज सर्टिफिकेट होना चाहिए, आप अगर मैरिज है तो मैरिज है तो ये सर्टिफिकेट आपको बनवाना है, अनमेरिड है तो अनमेरिड दिखाना है, ये भी छह माह के भीतर होना चाहिए, ठीक है। स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट ये आपको अगर है तो आपको लेके जाना है, क्योंकि अगर आपकी हाइट कम 160 से भी कम है तो आपको हाइट चेस्ट के अंदर भी छूट मिल सकती है, ठीक है। एनसीसी सर्टिफिकेट लेके जाना है क्योंकि इससे भी छूट मिलती है। रिलेशन रिलेशन सर्टिफिकेट लेके जाना है, अगर कोई भी आपके रिलेशन में जो आर्मी के अंदर है वो आपको सर्टिफिकेट लेकर जाना है, इससे भी आपको हाइट और चेस्ट वेट के अंदर छूट मिलती है। इसके बाद में अब यहाँ पर फ्रेंड्स ये सारे DOCUMENT मैंने आपको बता दिए, ये आपको ओरिजिनल तो लेके जाना ही जाना है, इसके साथ साथ फोटोकॉपी के दो या तीन सेट आपको जरूर लेके जाना है, ठीक है। ये सारे DOCUMENT वहां पर आपके चेक हो रही है, ठीक है। अब यहाँ पर फ्रेंड्स मैं आपको बता देता हूं कि जो फिजिकल हो रहा है इसके अंदर कितने कितने बच्चे पास हो रहे हैं, कितने फेल हो रहे हैं, कितना समय यहाँ पर दिया जा रहा है। तो ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर जो एंट्री के समय जो दस्तावेज चेक हो रहे हैं, मूल निवास, आधार कार्ड और दसवीं की मार्कशीट, हाइट 160 सेंटीमीटर वहीं पर चेक हो रही है, ठीक है। ये चीजें आपको ध्यान में रखना है। इसके बाद में अब यहाँ पर कितने कितने का बेच बन रहा है, कितने कितने बच्चों को पास किया जा रहा है, कितने को फेल किया जा रहा है, ठीक है, ये सारी जानकारी मैं आपको यहाँ पर देने वाला हूँ। अब यहाँ पर बेच आपके सौ सौ बच्चों का बनाया जा रहा है, ऐसा नहीं है कि जो पिछले सालों की जो भर्तियां हो रही है जिसके उस हिसाब से चार सौ का बेच नहीं बनाया जा रहा है। यहाँ पर बेच कितना है आपका, सौ बच्चों का यहाँ पर बेच बनाया जा रहा है, जिसमें से दो बच्चे एक्सीलेंट लिए जा रहे हैं, दो से तीन बच्चे एक्सीलेंट और चार से छह बच्चे गुड यहाँ पर पकड़े जा रहे हैं, ठीक है। ये चीज आपको ध्यान में रखना है। प्रत्येक ट्रेड का ट्रेड का अलग अलग यहाँ पर रनिंग हो रहा है, जीडी का अलग है, ट्रेड्समैन का अलग है, कलर का अलग है, ठीक है। उम्र के हिसाब से अलग अलग दौड़ हो रही है, अठारह से लेकर तीस तक की दौड़ अलग है, इकतीस से लेकर बयालीस की दौड़ अलग है। अब यहाँ पर सबसे मुख्य सवाल बनता है कि सर यहाँ पर समय कितना दिया जा रहा है। तो फ्रेंड समय किसी सेंटर के ऊपर पाँच पंद्रह समय दिया जा रहा है, ठीक है, कहीं कहीं के ऊपर भी पाँच बीस, पाँच तीस, ठीक है, पाँच पंद्रह बीस पच्चीस तीस तक यहाँ पर आपको समय इसके अंदर देखने को मिल रहा है, ठीक है। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर जोन, अगर आप जोन जानना चाहते हैं कि मैं किस जोन में आता हूं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जोन फर्स्ट, जोन सेकंड, इसके बाद में ये है जोन थर्ड और जोन फोर्थ, ठीक है। तो मैंने सारी जानकारी आपको बता दी है कि यहाँ पर आपको कितना समय दिया जा रहा है, कितने कितने बच्चों का बैच बनाया जा रहा है, ठीक है। और फ्रेंड जब भी आप फिजिकल है तो मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, यहाँ पर जो मेडिकल का मैंने एक अलग से वीडियो बना रखा है, वो वीडियो आप जाके देखिए, बहुत ज़्यादा मदद उससे मिलने वाली है, ठीक है। मैं बता, उसमें मैंने बताया पूरा बॉडी का मेडिकल बताया कि कौन कौन से मेडिकल के पार्ट्स, मेडिकल में कौन कौन से पार्ट्स आपके चेक किए जाते हैं, ठीक है। और फ्रेंड्स यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, बिल्कुल भी घबराना नहीं है।
आपकी अगर तैयारी बढ़िया है तो आप दौड़ क्लियर कर लोगे। यहाँ पर क्या होता है, भीड़ आपको वहां पर देखने को मिली है, तो भीड़ को देखकर आपको डीमोटिवेट नहीं होना है, ठीक है। भीड़ आपको हर क्षेत्र, हर क्षेत्र के अंदर आपको भीड़ देखने को मिलेगी, चाहे आपकी जीडी की रनिंग हो, ठीक है, चाहे आपकी आईटीबीपी की रनिंग हो, चाहे सीआरपीएफ की रनिंग हो, चाहे किसी भी आर्मी की रनिंग हो, चाहे अग्निवीर की रनिंग हो, ठीक है, हर जगह पे ऊपर आपको भीड़ देखे मतलब देखने को मिलेगी, ठीक है। तो आपको डीमोटिवेट नहीं होना है, उस भीड़ से आपको प्रेरित होना है, आपको अपने मन में ठानना है कि हाँ मैंने तैयारी अच्छी की है और अगर मैं रनिंग करूंगा, अगर मैं यहाँ पर आज दौड़ूंगा तो मैं अपने रनिंग क्लियर कर लूंगा। और अपने माता पिता को याद रख के पॉजिटिव होकर अगर आप रनिंग करोगे, मैं गारंटी लेता हूं आप अपने रनिंग को क्लियर कर पाओगे, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है, रनिंग क्लियर कर लोगे आप, बस आप अपने आप ऊपर आपको विश्वास रखना है। सौ बच्चे बुलाए जा रहे हैं, ध्यान से देखना, दो से तीन बच्चे ही यहाँ पर एक्सीलेंट लिए जा रहे हैं, तो इसको देखकर आपको डिमोटिवेट नहीं होना है, ठीक है। क्या पता दो से तीन बच्चों के अंदर आप भी हो, ठीक है, ये चीज आपको ध्यान रखना है। चार से छह बच्चे गुड है तो हो सकता है इन गुड के अंदर आप भी हो, ठीक है। तो बिल्कुल डिमोटिवेट नहीं होना है, ध्यान रखना है, बहुत सारे बच्चे पास भी हो रहे हैं, ठीक है। तो और मैंने आपको बता दिया उम्र के हिसाब से अलग अलग आपकी रनिंग हो रही है, अठारह से तीस की अलग है, इकतीस से बयालीस की आपकी अलग है, ठीक है। और टाइम यहाँ पर मैंने आपको बता दिया पाँच तीस तक आपको यहाँ पर टाइम दिया जा रहा है। बहुत सारे लोग आपको अलग जैसे यूट्यूब चैनल पे बता रहे होंगे कि भाई टाइम बिल्कुल भी नहीं मिल रहा है, तो यहाँ पाँच तीस, पाँच पच्चीस, पाँच बीस तक भी आपको टाइम यहाँ पर मिल रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। अब यहाँ पर कई कई जो ग्रुप है वहां पर चालीस के भी ग्रुप बन रहे हैं, पचास के भी ग्रुप बन रहे हैं, ठीक है। कलर के अलग है और ट्रेडमैन के अलग है, इकतीस से बयालीस वालों के ग्रुप अलग बन रहे हैं, अठारह से तीस वालों के अलग बन रहे हैं, ठीक है। तो जरूरी नहीं कि सौ लड़के ही यहाँ पर मिल रहे हैं, ठीक है, क्योंकि एज के हिसाब से कई जगह सौ बच्चे नहीं मिल रहे हैं, कई कई जगह आपके पचास साठ सत्तर, ठीक है, इतने ही बच्चे मिल रहे हैं। तो ये चीज़ ध्यान रखना है। और जिनका भी नेक्स्ट जिनका फिजिकल है तो बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं हो आपको। मैं भगवान से प्रार्थना करूंगा जिनका भी फिजिकल नेक्स्ट दिनों में के अंदर है उनका सभी का फिजिकल पास हो, ठीक है। जिसने मेहनत अच्छी की है वो फिजिकल पास करके आए और बिल्कुल घबराने नहीं, पॉजिटिव होके जाइए, आप पास हो जाओगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। कोई भी आपका डाउट है फिजिकल को लेकर, मेडिकल को लेकर, DOCUMENT को लेकर, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं प्रत्येक बच्चे का रिप्लाई दूंगा, ठीक है फ्रेंड्स। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।